नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की video me ham आपके लिए एक बहुत ही खास और एक बहुत ही बड़ी जानकारी लेकर आए हैं। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके। और आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो का पूरा ज़रूर देखिए ताकि यहाँ पर दी जाने वाली जानकारी को आप ठीक से समझ सकें। दोस्तों अगर आप भी ATM को यूज़ करते हैं तो दोस्तों आपके लिए एक बहुत ही बुरी खबर आ चुकी है। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि भारत के अंदर बहुत बड़ी तादाद में लोग ATM card यूज़ करते हैं, लेकिन ATM card भी कई तरह के होते हैं। बहुत से ATM के ऊपर आपने देखा होगा Mastercard लिखा होता है, बहुतों के ऊपर लिखा होता है वीज़ा, बहुत से ATM card के ऊपर लिखा होता है अमेरिकन एक्सप्रेस और बहुत के ऊपर लिखा होता है रुपए। तो दोस्तों ये जो ATM के ऊपर जो Mastercard, वीज़ा, अमेरिकन एक्सप्रेस या रुपए जो लिखा होता है, ये वो सर्विस प्रोवाइडर्स होते हैं जो इंडिया के अंदर हमें ATM की सर्विस प्रोवाइड करते हैं। दोस्तों इनमें से ज़्यादातर तो बाहर की कंपनीज होती है, जैसे कि Mastercard और अमेरिकन एक्सप्रेस, वे जो है ये अमेरिका की कंपनी है और रुपए जो है वो भारत का है। तो दोस्तों यहाँ पर RBI ने बाहर की कंपनीज जो कि अमेरिकन एक्सप्रेस और Mastercard अमेरिका की कंपनी है, तो इनको क्लियरली ये कह दिया है कि आप हमारे इंडिया के यूज़र्स का डाटा हमारे इंडिया में ही रखिए, बाहर मत ले जाइए। क्योंकि अभी तक क्या होता है, हमारा सारा डाटा ये कंपनी अमेरिका के सर्वर में स्टोर करती हैं। लेकिन अब अमेरिका की इन कंपनीज़ ने जो कि Mastercard और अमेरिकन एक्सप्रेस है, इन्होंने मना कर दिया है फ़िलहाल कि हम इस तरह की कोई सर्विस अभी नहीं दे सकते, यानी कि हमारा डाटा वो अभी बाहर ही ले जाएंगे। तो दोस्तों इस पर अब भारत सरकार ने या RBI ने क्लियरली ये कह दिया है कि और बैन लगा दिया है कि आने वाले समय में अब आगे Mastercard और अमेरिकन एक्सप्रेस की सर्विस यहाँ पर नहीं दी जाएगी। तो दोस्तों अभी तो देखिए जिन लोगों के पास Mastercard या अमेरिकन एक्सप्रेस के जो ATM card मौजूद हैं तो वो उसका लाभ लेते रहेंगे, लेकिन कुछ कह नहीं सकते कि कब तक वो इसका फ़ायदा ले सकें और कभी भी अचानक हमारे ATM Mastercard और अमेरिकन एक्सप्रेस वाले जो ATM और क्रेडिट कार्ड हैं वो कभी भी बंद हो जाएं। और बंद होने के बाद आगे क्या होगा, हमें कौन सा कार्ड इशू किया जाएगा या कब किया जाएगा या कैसे किया जाएगा, उसके बारे में कोई अभी जानकारी इस तरह की नहीं निकल कर आ रही। तो अभी यहाँ पर बहुत बड़ी खबर यही है कि भारत के अंदर ATM होल्डर या ATM यूज़र जो हैं, जिनके पास Mastercard और अमेरिकन एक्सप्रेस वाले कार्ड हैं, उनको यहाँ पर बहुत बुरी खबर है। आने वाले समय में उनके साथ क्या होने वाला है, किस तरह का आगे उनको सर्विस मिलेगी नहीं मिलेगी, यहाँ पर आपको चौकन्ना रहने की ज़रूरत है। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहें। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।